Hello everyone, last video में हम डिस्कस कर चुके हैं फिशरीज, तो आज हम डिस्कस करेंगे BEE KEEPING और APICULTURE, जो कि strategies for enhancement in food production chapter का एक टॉपिक है। तो आज हम स्टार्ट करेंगे BEE KEEPING के साथ। तो BEE KEEPING और हम इसको APICULTURE भी कहते हैं। क्या है BEE KEEPING? It includes rearing, care and management of honey bees for obtaining honey, wax and other substances. क्योंकि BEE KEEPING से भी हमें एक फूड प्रोडक्ट जो है ऑब्टेन होता है, दैट इज़ हनी, जो कि बहुत ही, अ, एक, अ, इंपॉर्टेंट होता है एज ए फूड और जिसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू भी बहुत ज़्यादा होती है। तो BEE KEEPING आज हम स्टार्ट करेंगे और इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा व्हाट इज़ BEE KEEPING, किस किस तरह के प्रोडक्ट्स हमें BEE KEEPING से मिलते हैं, हनी कॉम्ब के अंदर कौन-कौन से मेंबर्स होते हैं और उनके क्या-क्या वर्क होते हैं, क्या-क्या वो फंक्शंस परफॉर्म करते हैं और किस-किस तरह की वैरायटीज़ हम BEE KEEPING में यूज़ करते हैं, किस तरह से APICULTURE को मेंटेन और मैनेज किया जा सकता है। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखें ताकि आपको BEE KEEPING से रिलेटेड सभी जो पॉइंट्स हैं वो क्लियर हो जाएं। तो स्टार्ट करते हैं BEE KEEPING. It includes rearing, care, management of honey bees for obtaining honey, wax and other substances. अभी तक जो हमें नोन था that is honey and wax. इसके अलावा भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो हमें मिलते हैं APICULTURE से। BEE KEEPING is a low investment enterprise and has become a favourite source of extra income for Indian farmers. अब BEE KEEPING एक बहुत ही लो इन्वेस्टमेंट एंटरप्राइज है, मीन इसमें आपको इन्वेस्ट बहुत कम करना पड़ता है और आपको एक्स्ट्रा इनकम होती रहती है। जो भी इंडियन फार्मर्स हैं वो फार्मिंग करते हैं, एग्रीकल्चर करते हैं, उसके साथ में वो BEE KEEPING को भी साथ में ही रखते हैं क्योंकि इससे उनको एक्स्ट्रा इनकम होती रहती है। इसको मैनेज करना बहुत ही आसान है और उनको इसमें जो फाइनेंशियल बेनिफिट है वो भी काफ़ी ज़्यादा मिलता है। तो कौन-कौन से प्रोडक्ट्स हैं जो हमें APICULTURE या BEE KEEPING से हमें मिलते हैं? That is first of all the most important honey. Honey it contain sugar, water, moisture, minerals, vitamins, amino acids, enzymes, pollen. तो बहुत कंपोजिशन जो है हनी की, इसमें शुगर्स भी हैं, वाटर है, मिनरल्स भी होते हैं, विटामिन्स भी हैं, बहुत सारे अमीनो एसिड्स इसमें होते हैं, एंजाइम्स और पॉलन भी इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। इसके अंदर कौन-कौन सी शुगर प्रेजेंट होती है? That is levulose, dextrose, sucrose and dextrin. ये शुगर जो है हनी में प्रेजेंट होती हैं जिनकी न्यूट्रिटिव वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। अब what is the importance of honey? हमें पता है it is used in the preparation of various types of medicines. बहुत सारी मेडिसिन्स की फॉर्मेशन में इसका यूज़ किया जाता है।
Like that is related to digestion, dysentery, vomiting, liver ailments. Liver ailments mean uh, any type of problem, any type of disease of liver. And uh, second point that is it is a blood purifier. Third point, it is used in confectioneries. ये तो हम सभी को पता है कि कन्फेक्शनरीज में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। And next you also know for cough and cold, well known है, uh, बहुत टाइम से हम इसका यूज़ करते हैं कि uh, करते आ रहे हैं for cough and cold. Second is bee wax. Bee wax भी ऑब्टेन होता है और ये कौन सिक्रीट करता है? By the wax glands of worker bee. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो वैक्स सिक्रीट होता है वो कौन सिक्रीट करता है? जो वैक्स ग्लैंड, वर्कर बीज में वैक्स ग्लैंड होते हैं तो वर्कर बीज बीज वैक्स की फॉर्मेशन करते हैं और इसका यूज़ करते हैं वो construction of beehive, beehive की फॉर्मेशन में। It is use by human beings. अब हम इसका यूज़ करते हैं कॉस्मेटिक्स में, क्रीम्स में, पॉलिशेस में, कैंडल्स में, ऑइंटमेंट्स में और लिब्रिकेंट्स में हम इसका बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं बी वैक्स का। प्रोपोलिस, ये प्लांट से ऑब्टेन करती हैं। ये जो बीज हैं इनको प्लांट से मिलता है। These substances are use for repairing of comb, जिसको ये कॉम्ब को रिपेयर करने के लिए यूज़ करती हैं। Next point is the important point, that is poison. The bee poison is used in the manufacturing of certain Ayurvedic and homeopathic medicines. Bee venom has, कौन सा एसिड होता है इसके अंदर? फॉर्मिक एसिड होता है और इसका यूज रूमेटॉइड आर्थराइटिस को क्योर करने के लिए किया जाता है। What is rheumatoid arthritis? मैं आपको एक वीडियो में करवा चुकी हूँ इसको। That is an auto immune disease. तो यहाँ पे इसके पॉइजन का बहुत ही इम्पॉर्टेंट यहाँ पे हमें बेनिफिट देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं हनी बी वैरायटीज़ की। किन किन हनी बी की वैरायटी को हम APICULTURE में यूज़ करते हैं? तो हमारे पास दोनों तरह की वैरायटीज़ हैं, indigenous bee as well as exotic. Indigenous जो हमारे इंडिया की लोकल वैरायटीज़ हैं, तो इसमें आ जाती है सबसे पहले Apis cerana indica, that is Indian bee. Second is Apis dorsata, that is rock bee. Third is Apis florea, that is little bee. तो इसमें से इंडिका का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं हम। जहाँ तक एग्जॉटिक वैरायटीज़ की बात है उसमें आ जाती हैं एपिस मेलिफेरा, इटालियन बी भी कहा जाता है, and Apis adansonii, that is South African bee. Indian जो हम यहाँ पे यूज़ करते हैं, हम मोस्टली इटालियन बी का यूज़ करते हैं, क्योंकि उसको हम प्रेफर क्यों करते हैं उसकी रीज़न है because it is gentle in nature, because it's stingless, they stay in a hive for long duration. एक हाइव में बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन तक रहते हैं, स्वार्मिंग नहीं होती है, एक से दूसरी जगह ये नहीं जाते हैं। गुड हनी कलेक्शन कैपेसिटी, बहुत ज़्यादा हनी ये कलेक्ट कर लेते हैं। Ability to Protect itself from enemies. ये अपने एनिमीज से अपने आप को बहुत ही इजीली प्रोटेक्ट कर पाती है। अब बात आ जाती है bee hive के अंदर कौन-कौन से मेंबर्स होते हैं। आप सभी को पता है कि bee hive के अंदर तीन मेंबर होते हैं बीज के, queen bee, drones and worker bee. जो क्वीन बी है, it is the largest bee of the colony and, uh, it has the capacity to reproduce. Drones, these are males, worker, these are females, but these are sterile females and they perform maximum duties inside the beehive. तो वन बाय वन डिस्कस करते हैं। First of all, queen bee. Queen bee much larger than other, बाकियों से काफ़ी बड़ी होती है, स्ट्रॉन्ग लेग्स होती हैं और that is the mother of whole colony, पूरी कॉलोनी की वो मदर होती है और अप्रोक्सीमेटली 2000 एग्स जो है ये ले करती है। अब एग्स की बात करें तो ये दो तरह के एग्स ले करती है, fertilized and unfertilized. Fertilized mean, uh, by the fusion of male and female gamete, that is fertilized. When the fertilized eggs are formed, they will form queen and worker bee, that is females. Female bee की formation होती है जब भी फर्टिलाइजेशन होती है। अगर जो अनफर्टिलाइज्ड एग हैं वो डायरेक्ट ही डेवलप हो जाते हैं into male members that are drones. तो ड्रोन्स हैप्लोइड होते हैं क्योंकि ये डायरेक्ट एग से डेवलप हुए हैं, फर्टिलाइजेशन नहीं हुई है। क्वीन और worker bees after fertilization develop होती हैं, तो so these are diploid. Drones में जो ये प्रोसेस होती है ये हम फर्स्ट चैप्टर में करके आए हैं, that is parthenogenesis, production of new organism from unfertilized gamete. So now next is the next member, that is drone. It is haploid male bee, larger in size than the workers, unable to gather food but eat voraciously. बहुत ज़्यादा फूड ये खाते हैं, ये स्टिंगलेस होते हैं। देन इनका जो मेन रोल होता है that is in reproduction only. Next worker bees. Worker bees diploid हैं, स्टीराइल फीमेल्स हैं and these are the most active member of the colony. They perform most of the duties of the comb और इनके पास बहुत सारे ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं लाइक हाइपोफाइजिल और milk gland to nourish the young ones and wax glands, pollen baskets to collect pollens and to, uh, form wax. Now management for higher yields of honey, किस तरह से मैनेज किया जाए कि हनी का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो। सबसे पहले बात आ जाती है apiary की। apiary को कैसे मैनेज करना है। apiary किसे कहा जाता है? ये वो प्लेस है जहाँ पे हमने बी हाइव्स जो कि वुडन बॉक्सेस हैं उनको हमने रखा हुआ है हनी ऑब्टेन करने के लिए, उस पूरे प्लेस को हम apiary कहते हैं। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट देखा जाएगा पास्चरेज और क्रॉप और फ्लोरा। जिस भी एरिया में आपने इस apiary को मैनेज किया है वहाँ पे जो फ्लावर्स हैं, कितनी तरह के फ्लावर्स हैं, किस किस तरह के फ्लावर्स हैं, उनके ऊपर डिपेंड करेगा quality and taste of honey. ठीक है, सेकंड आ जाता है bee hive. तो किस तरह का bee hive आप सिलेक्ट करते हैं? बहुत सारे बी हाइव्स अवेलेबल होते हैं। आपको तीन टाइप यहाँ पे बता रही हूँ, Langstroth type, Newton type and जियोलिकॉट। तो ये तीन तरह के जो है बी हाइव्स हैं जो apiary के लिए हम सिलेक्ट करते हैं और सबसे प्लेन एरियाज़ में हम इन दोनों को सिलेक्ट करते हैं और हिली एरिया हम जियोलिकॉट को सिलेक्ट करते हैं और सबसे मोस्ट जो सूटेबल होते हैं वो लेंगस्ट्रॉथ टाइप के होते हैं। अब बात आ जाती है apiary की लोकेशन। बी हाइव्स को हमें एक अच्छी लोकेशन पे सेट करना होता है जहाँ पे फ्लावर्स बहुत ज़्यादा हों, एक से दो किलोमीटर के रेडियस में, और इसका जो फेस है it should be toward the east, ताकि वहाँ मैक्सिमम सनलाइट आए और uh, जितनी भी बीज हैं वो फंगल इन्फेक्शन से बची रहें। Next, water availability near by, near by उनके लिए वाटर भी अवेलेबल होना चाहिए। Next is swarming. Swarming mean उनकी स्वार्मिंग कम से कम होनी चाहिए। स्वार्मिंग होता है वो ग्रुप्स में मूव कर जाती हैं, तो less swarming is required because during swarming the new queen leave the hive with some drones and workers and take a new shelter. It can cause low yield of honey, जिसकी वजह से हनी की यील्ड कम हो सकती है। Next, selection of variety of bee, site of selection of bee keeping, तो इनका हमें ध्यान रखना पड़ेगा। अब बात आ जाती है डिजीजेस की। बहुत सारी डिजीजेस भी हनी बीज को होती हैं, लाइक है septicaemia, brood foul, nosema, amoebic diseases. तो सेप्टिसीमिया जो है एक बैसिलस एसेप्टियस जो है एक ब्लड इन्फेक्शन है इनका। ब्रूड फाउल में एक फंगस कोज करती है, that is brood foul, schizomycetes है ये फंगस जो इसको कॉज करती है। नोसीमा, नोसीमा एपिस जो है, और ये दोनों एक प्रोटोजोन डिजीजेज हैं, अमीबा भी प्रोटोजोन्स हैं और ये दोनों डिजीजेज जो है प्रोटोजोन कॉज करते हैं, Nosema apis and Vahlkampfiidae. Dysentery, paralysis, acarine diseases जो है ये कैरेपिस वुडाई जो है ये इनको कॉज करता है। तो ये डिजीजेस हालांकि आपकी NCERT में मेंशन नहीं है, but for MCQ you can learn them. Now which are the enemies of bees? Wasps हैं, वैक्स मॉथ्स हैं और माइट्स इनके uh, जो है एनिमीज होते हैं जो धीरे-धीरे इनके प्रोडक्शन को कम कर देते हैं। अब मैं इसको समराइज कर रही हूँ। पॉइंट्स फॉर इम्पॉर्टेंट और सक्सेसफुल जो है BEE KEEPING के लिए कौन-कौन से मेन पॉइंट है। सबसे पहले है knowledge of the nature and habits of bee, हमें पता होना चाहिए उनकी नेचर और हैबिट्स के बारे में। सिलेक्शन, एक सूटेबल सिलेक्शन देखी जाए बी हाइव्स को रखने के लिए।
And catching and hiving of swarms, कि किस तरह से कैच किया जाए और वहाँ पे बी हाइव्स में उन स्वार्म्स को रखा जाए। मैनेजमेंट, बी हाइव्स को कैसे मैनेज किया जाए, कैसे साफ रखा जाए, उनकी पोजीशनिंग कैसी हो और किस तरह से उसमें से हनी और बी वैक्स को कलेक्ट किया जाए। नाउ एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आ रहा है, that is importance of bee keeping in agriculture. Agriculture में BEE KEEPING की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है क्योंकि बीज जो है मैक्सिमम क्रॉप प्लांट्स की पॉलिनेटर होती हैं, like sunflower, brassica, apple and pear. इनकी ये मेजर पॉलिनेटर्स इन्हीं को माना जाता है। तो इंक्रीज इन पॉलिनेशन, तो इसकी वजह से क्या होता है, बीज को आप वहाँ रखोगे, apiary को वहाँ मैनेज करोगे तो पॉलिनेशन ज़्यादा होगा, यील्ड भी बढ़ जाएगी और हनी का प्रोडक्शन भी ज़्यादा हो जाएगा। तो ये आपका पॉइंट NCERT से डायरेक्ट है, तो आपने इसको ध्यान से करना है कि किस तरह से बीज एग्रीकल्चर में भी रोल प्ले कर सकती हैं। काफ़ी बार एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आता है। तो आज इस, इस वीडियो में हमने डिस्कस किया apiculture, what are the products we obtain from, uh, apiculture and types of bee varieties which we can use, what are the important point during placement of apiary or during management of apiary and importance of beekeeping in agriculture. तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.